Hello traders, welcome to another video. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं stop loss hunting CPR levels पर वर्क करती है या नहीं, मार्केट में सीपीआर लेवल्स कितने इंपॉर्टेंट है एंड क्या हम उनका stop loss लगाकर ट्रेड ले सकते हैं, वो सब आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। So let's get started. अगर किसी को नहीं पता है सीपीआर क्या होता है तो सीपीआर एक इंडिकेटर होता है। सो यहाँ हम इंडिकेटर्स पर जाएंगे एंड सर्च कर लेंगे। सीपीआर टाइप करने पर हमारे सामने बहुत सारे इंडिकेटर्स आ जाएंगे, बट आपको यहाँ पर एक सीपीआर बाय डीटीटी देखने को मिलेगा, because हमें यहाँ पर सिर्फ सीपीआर की थ्री लाइंस ही देखने को मिलेगी। बाकी इसके अलावा अगर कोई और सीपीआर आप अप्लाई करोगे तो उसमें आपको बहुत सारे लेवल्स देखने को मिलेंगे जो कि बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, इसलिए आपको सीपीआर बाय डीटीटी को अप्लाई करना है। सो अब हम यहाँ पर क्लिक करके अप्लाई कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सीपीआर अप्लाई हो चुका है। यहाँ पर हमारे सामने थ्री लाइंस आ चुकी है। तो ये तीन लाइन सीपीआर की होती है। जो सबसे ऊपर वाली लाइन होती है वो टॉप पिवट होता है, सेकंड लाइन जो रेड कलर की है वो सेंट्रल पिवट है एंड थर्ड लाइन जो है यहाँ पर वो बॉटम पिवट है। बेसिकली ये तीनों लाइंस पिवट की ही लाइंस होती है। एंड अगर आप CPR indicator के बारे में इन डिटेल सीखना चाहते हो तो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। वहां पर आप जाकर पहले सीपीआर के बारे में सीख सकते हो एंड उसके बाद ये वीडियो देखोगे तो ज्यादा अच्छे से आपको समझ आएगा। सो हम CPR indicator को यूज कैसे कर सकते हैं एंड इसके बेसिस पर हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो मार्केट जब भी सीपीआर लेवल्स को टच करता है वहां पर हमें मैक्सिमम टाइम रिवर्सल देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मार्केट ने यहाँ पर सीपीआर लेवल्स को टच किया था, यहाँ आप देख सकते हो सीपीआर की थ्री लाइंस आपको देखने को मिलेगी। सो जैसे ही मार्केट इन सीपीआर की थ्री लाइंस पर आया हमें यहाँ से एक रिवर्सल देखने को मिला। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ मार्केट ने विक बनाई है एंड सेम हमें इसी लेवल से एक रिजेक्शन देखने को मिला एंड इस दिन ये मार्केट का सपोर्ट था जो कि मार्केट ने पूरे दिन में ब्रेक नहीं किया है। सो ऐसे आप सीपीआर लेवल्स पर एक रिवर्सल ट्रेड ले सकते हो। अगर मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है तो सीपीआर लेवल्स हमारे लिए एक सपोर्ट का काम करेंगे एंड अगर मार्केट नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है तो सीपीआर लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेंगे एंड वहां से हमें एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है, जैसा कि हमें यहाँ पर देखने को मिला था। इस दिन मार्केट यहाँ तक आया था एंड सेम यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया मार्केट एंड हमें रिवर्सल देखने को मिला। तो ये सीपीआर लेवल्स ने इस दिन सपोर्ट का काम करा है। इससे पहले वाले दिन अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो इस दिन सीपीआर लेवल्स ने रेजिस्टेंस का काम किया है एंड एक भी कैंडल टॉप पिवट के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाई एंड हमें यहीं से रिजेक्शन देखने को मिला है। मार्केट ने यहाँ पर ट्राई भी किया था ऊपर जाने का, बट हमें एक भी क्लोजिंग इसके ऊपर देखने को नहीं मिली है एंड इस दिन हमारे लिए सीपीआर लेवल्स ने एक बहुत अच्छे रेजिस्टेंस का काम किया है। सेम अगर हम एक दिन पहले का देखते हैं तो यहाँ पर सीपीआर लेवल्स ने एक सपोर्ट का काम किया है। यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ, यहाँ फर्स्ट कैंडल बनी, फर्स्ट कैंडल ने सीपीआर लेवल्स का सपोर्ट लिया एंड यहीं से ही हमें रिवर्सल देखने को मिला एंड फिर इस दिन ये मार्केट का लो था, इसके नीचे मार्केट नहीं आ पाया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीपीआर लेवल से एक बहुत अच्छे रिवर्सल ट्रेड का काम करते हैं।
सो हम ट्रेड कैसे ले सकते थे? हमारा जो stop loss होने वाला था वो सीपीआर लेवल्स के नीचे हम रख सकते थे एंड हम जो टारगेट रख सकते थे वो वन इस टू टू रख सकते थे, जो कि यहाँ पर इजीली अचीव हो गया था। सो, ऐसा नहीं है कि ये होली ग्रेल स्ट्रेटेजी है हंड्रेड परसेंट मार्केट में वर्क करेगी एंड आई होप आप ऐसे ट्रेडर भी नहीं होगे जिसको हंड्रेड परसेंट वर्किंग स्ट्रेटेजी चाहिए। सो, आपको stop loss तो हमेशा लगाना ही पड़ेगा। कभी कभी हो भी सकता है मार्केट इन सीपीआर लेवल्स की रिस्पेक्ट ना करे एंड इनके नीचे भी मार्केट चला जाए, हमें वहां पे रिवर्सल देखने को ना भी मिले, तो इसलिए हमें वहां पर stop loss भी लगा के रखना है। पर्सनली मैं ये स्ट्रेटेजी यूज करता हूँ एंड मुझे यहाँ पर बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसकी एक्यूरेसी की अगर हम बात करें तो 75 टू 80 परसेंट की एक्यूरेसी हमें देखने को मिलती है। अभी मैंने आपको यहाँ पर first day, second day, third day and इस दिन भी हम अगर देखते हैं तो यहाँ पर फोर्थ डे मार्केट ने इन सीपीआर लेवल्स की रिस्पेक्ट की है। तो आप देख सकते हो अभी तक हमने जो चार दिन का एनालिसिस किया है वहां पर हमारी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी देखने को मिली है। तो अगर हम दस भी ट्रेड लेते हैं उसमें से सेवन टू एट ट्रेड्स हमारे फेवर में जाती है तो भी हमारा बहुत अच्छा रिस्क मैनेजमेंट होगा एंड ऐसे हमारी स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि स्टॉप लॉस हंट नहीं हो सकते, बट यहाँ पर ऑपरेटर्स ट्राई करते हैं कि सीपीआर लेवल से मार्केट को ऊपर या फिर नीचे ले जाया जाए, तो इनका आप stop loss लगाकर एक ट्रेड प्लान कर सकते हो एंड यहाँ पर आप stoploss hunting से भी बच जाओगे। अगर मैं इससे एक दिन पहले का भी एनालिसिस आपको दिखाऊं तो अगेन इस दिन भी मार्केट ने यहाँ पर सीपीआर लेवल्स पर रेजिस्टेंस लिया जो कि टॉप पिवट था। एग्जैक्टली मार्केट ने यहीं पर रेजिस्टेंस लिया एंड इसके बाद हमें डाउनसाइड मोमेंटम देखने को मिला है। हम यहाँ पर stop loss लगाकर एक ट्रेड प्लान कर सकते थे एंड यहाँ पर हमें more than one is to two का टारगेट इजीली देखने को मिल गया है। एक दिन पहले का भी हम यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट यहाँ पर बहुत तेजी से डाउनसाइड मूव कर रहा था। यहाँ पर हमें ग्रीन कैंडल्स तो दिख ही नहीं रही है। ऑलमोस्ट यहाँ पर continuously more than ten candles बनी है जो कि पूरी रेड कैंडल्स थी एंड सडनली मार्केट जैसे ही सीपीआर लेवल्स पर आता है हमें बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल्स देखने को मिलती है। तो ऐसे यहाँ पर भी आप एक ट्रेड प्लान कर सकते थे। इसके थोड़ा सा नीचे आप stop loss लगाकर अप साइड के लिए ट्रेड ले सकते थे एंड यहाँ पर हमें कुछ मिनट्स में ही वन इस टू टू का टारगेट इजीली देखने को मिल गया था। तो ऐसे आप देख सकते हो मार्केट सीपीआर लेवल्स की कितनी रिस्पेक्ट करता है एंड इस पे stoploss hunting भी बहुत कम टाइम होती है। तो ऐसे हम सीपीआर लेवल्स का यूज करके ट्रेड प्लान कर सकते हैं एंड ऐसे आप stoploss hunting से भी बच सकते हो। तो आई होप आप समझ गए होंगे हम सीपीआर लेवल्स पर कैसे ट्रेड ले सकते हैं एंड हमें कहां पर stop loss लगाना होता है। अब अगर आप यहां पर देखोगे तो मार्केट ने इस दिन सीपीआर लेवल्स की बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं की। यहां पर सीपीआर लेवल का ब्रेकआउट हुआ एंड हमें अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला है। तो ऐसे भी आप ट्रेड प्लान कर सकते हो। अगर मार्केट सीपीआर लेवल्स का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे देता है तो फिर उस दिन आपको ऐसा नहीं करना है कि हमें रिवर्सल ट्रेड प्लान करनी है। अगर सीपीआर लेवल्स का ब्रेकआउट हो गया है तो हम सेम साइड ही ट्रेड लेंगे। सो, जैसा कि यहाँ पर सीपीआर लेवल्स का ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर मूव करने लगा था, तो ऐसे में आपको मार्केट के अकॉर्डिंग ही ट्रेड प्लान करनी है। अगर मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस ले लेता एंड यहाँ पर हमें एक रिवर्सल कैंडल भी देखने को मिलती तो हम डाउन साइड के लिए एक ट्रेड प्लान कर सकते थे।
सो यहाँ पर आप समझ ही गए होंगे stop loss लगाना भी कितना इंपॉर्टेंट होता है। एंड ऐसे आपको कुछ दिन भी देखने को मिलेंगे जहां पर मार्केट सीपीआर लेवल्स को टच नहीं करेगा, तो इनको हम वर्जिन सीपीआर बोलते हैं। तो ऐसे हम वर्जिन सीपीआर पर भी कैसे ट्रेड प्लान कर सकते हैं उस पर मैंने CPR indicator की वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, वो वीडियो आप जाकर देख सकते हो। आपको वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगी एंड ऊपर मैं वीडियो की लिंक भी आपको आई बटन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो ऐसे आप सीपीआर लेवल्स का यूज करके stop loss hunting से भी बच सकते हो। एंड अगर आप stop loss hunting की और भी स्ट्रेटेजीज देखना चाहते हो एंड आपको चैनल पर एक प्लेलिस्ट भी देखने को मिल जाएगी stop loss hunting की, या फिर मैं ऊपर आई बटन में लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहां पर आप जाकर stop loss hunting के बारे में भी सीख सकते हो। एंड अगर आप हमारे Instagram या Telegram चैनल पर भी ज्वाइन होना चाहते हो तो उनकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, आप वहां पर जाकर ज्वाइन हो सकते हो। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो कमेंट्स में जरूर बताना। एंड इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching, see you in the next video.